Hello friends, this is Pawan Chaudhary, welcome to Saarthi Education. N C E R T class six जो हमने स्टार्ट किया था और उसमें से हमने पांच चैप्टर अभी तक हम पढ़ चुके हैं। अगला चैप्टर अभी हम आज इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। आपको एक बात थोड़ी सी मैं बता दूं कि N C E R T में आपको कुछ चैप्टर्स आगे पीछे मिलेंगे। जैसे हमने इसके पहले चैप्टर नंबर एट पढ़ा था, then हम टेन पढ़ रहे हैं। तो ये थोड़ा सा नई और पुरानी N C E R T मतलब दो हज़ार उन्नीस बीस की और अठारह उन्नीस के हिसाब से थोड़ा सा अंतर है। कंटेंट पूरा सेम है, सब कुछ ये सेम है। तो अभी हम पूरे बारह जो चैप्टर्स हैं वो पूरे बारह चैप्टर्स हम पढ़ेंगे। पुरानी क्लास जो नई वाली N C E R T उसमें इलेवन चैप्टर हैं, बात वही है, कुछ चैप्टर्स उन्होंने मर्ज कर दिए। So we are learning it throughout the पूरा उसको हम लर्न करेंगे। So this is the chapter number ten और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके N C E R T का। उसके पहले मैं अपने कुछ कोर्सेज़ के बारे में बता देता हूँ। M P P S C Unacademy पे मैं आपको पढ़ाता हूँ प्लस में, तो उसके लिए आपका पेपर थ्री और पेपर वन का एक कोर्स चल रहा है। साथ ही ट्वेंटी ट्वेंटी के लिए M P P S C mains paper four है, पेपर फोर का कोर्स चल रहा है, जिसके अंदर मैं आपको पेपर फोर एथिक्स जो है उसमें यूनिट नंबर टू है वो अभी पढ़ा रहा हूँ। उसी के साथ M P P S C जो प्री पेपर टू है तो पेपर टू का पूरा कोर्स मैं कंप्लीट करा रहा हूँ, जिसके अंदर पार्ट बी है, तो पार्ट बी अभी यहाँ पर आपका चल रहा है। और सितंबर में एक नया कोर्स इंडियन इकोनॉमी के ऊपर प्री और मेंस के लिए कंबाइंड यहाँ पर आने वाला है, ठीक है। और उसके अलावा प्रीलिम्स के लिए कोर्स चल रहा है, जहाँ पर हम जो चैप्टर टॉपिक नंबर सिक्स है, पॉलिटी है, पॉलिटी एंड इकोनॉमी वाला जो पार्ट है वो वाला पार्ट अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, तो वो कोर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट चल रहा है। साथ ही अनअकैडमी पर N C E R T के लिए एक एक और अनअकैडमी का जो वेबसाइट है, अनअकैडमी M P P S C Vyapam, वहाँ पर सुबह नौ बजे मैं आपको ज्योग्राफी N C E R T है वो ज्योग्राफी N C E R T मैं आपको पढ़ाता हूँ, ठीक है। उसके अलावा प्लस के लिए आप मेरा कोड पवन लाइव, इस पवन लाइव कोड का यूज़ कर सकते हैं। If you are using this code you will get ten percent discount on the plus courses. Plus पे आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। This is my mobile number और इस पर आप मैसेज कर सकते हैं। और ये टेलीग्राम चैनल है, इस टेलीग्राम चैनल को आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। चलिए तो बात करते हैं क्या क्या बातें हम करेंगे इस चैप्टर में कि जो ट्रेडर्स थे या व्यापारी थे उनके द्वारा क्या क्या जानकारी हमको मिली। उसके अलावा new kingdom along the coast कि समुद्र तट के आसपास कौन कौन सी जो किंगडम्स है, कौन कौन से एरिया आपको मिले थे, ओके, कौन कौन सी किंगडम्स थी। रेशम मार्ग की कहानी पढ़ेंगे कि रेशम मार्ग में क्या क्या चीज़ें होती थी। Spread of the Buddhism, Buddhism का प्रचार। उसके अलावा क्वेस्ट ऑफ the pilgrimage की जो पिलग्रिमेज थे, यात्री थे, उन लोगों ने क्या देखा। और सबसे लास्ट में हम बात करेंगे नालंदा की और उसके बाद में भक्ति मूवमेंट की। ये चीज़ें बहुत ही इनिशियल लेवल पे यहाँ पर आपको दी गई है। आगे जैसे आप बढ़ते जाएंगे सिक्स के आगे तो काफ़ी सारी नई चीज़ें आपको मिलेंगी। यहाँ पे बहुत ही बेसिक लेवल पे अंडरस्टैंडिंग है।
पहले हम बात करते हैं how do we find about the trade and traders, कि जो व्यापारी थे और उसके बारे में क्या हमको जानकारी मिलती है। तो उसके लिए सबसे पहले अपने पहले भी मैंने आपको बताया था कि अलग अलग पॉलिश ब्लेवेयर्स हैं, काले पॉलिश वाले जो बर्तन हैं, तो कई सारे सुंदर सुंदर बर्तन आपको मिलेंगे। कई सारे इस प्रकार के अलग अलग प्रकार के जो बाउल्स हैं या प्लेट्स हैं, ऐसी कई सारी इमेजेस आपको मैंने पहले भी दिखाई थी कि इस प्रकार के जो बाउल्स वगैरह हैं वो कई सारे अलग अलग एरिया में आप लोगों को मिलते थे। उससे बताते थे कि व्यापारी जो हैं अलग अलग जगह पर जाके ट्रेवल करते थे और उस ट्रेवल के साथ में वो अलग अलग प्रकार के जो बर्तन हैं वो बर्तनों का उपयोग किया करते थे। ये जो बाउल्स का उपयोग किया गया ये एक तरीके से एक डेवलपमेंट है कि किस प्रकार से इंसान इनका उपयोग करता था। अगर पहले हम बात करें, इनिशियली अगर हम बात करें तो नॉर्मल प्लेन ब्लैक वेयर, आपको प्लेन जो वेयर है वो मिलते थे, फिर धीरे धीरे पॉलिश मिले, उसके ब्लैक पॉलिश मिले, फिर रेड और उसके बाद पेंटिंग वाले, ऐसे कई प्रकार के अलग अलग जो वेयर्स हैं वो आपको वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। ये उसका डेवलपमेंट है, वो डेवलपमेंट वहाँ पर आपको दिखाता है। अब सबसे बड़ा सवाल उठता है कि ये अलग अलग जो ब्लैक वेयर्स वगैरह हैं वो यहाँ पर पहुँचे कैसे। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो भारत के अंदर अवेलेबल नहीं थी, जो हमने लास्ट लेक्चर में चाइनीज़ पॉटरीज देखी थी वो भारत में कई जगह पे मिली है, ठीक है। अब वो भारत में कैसे पहुँची, तो ऑब्वियस सी बात है जो व्यापारी हैं वो अलग अलग देशों में जाते होंगे और वहाँ पर व्यापार करते समय वो उन चीज़ों को भारत के अंदर लाते आएंगे। साउथ इंडिया की अगर हम बात करें, दक्षिण भारत के अंदर बात करें, तो दक्षिण भारत में स्पेशली जो गोल्ड है, सोना है, स्पाइसेस है, स्पेशली पेपर मतलब जो काली मिर्ची होती है, और कई सारे स्टोन्स वगैरह वो लोग लाते थे। ब्लैक जो पेपर होता है या आपके जो काली मिर्ची होती है उसको ब्लैक पेपर बोला जाता था, ब्लैक गोल्ड बोला जाता था। ब्लैक गोल्ड मतलब काला सोना बोला जाता था, क्योंकि इसका जो प्राइस था वो प्राइस बहुत ज़्यादा होता था। इवन इसको कई बार सोने से कंपेयर किया जाता था कि अगर आप एक किलो सोना दो, बदले में आपको एक किलो काली मिर्ची है, एक किलो काली मिर्ची मिलेगी, तो उसका कॉस्ट इतना ज़्यादा हुआ करता था। और अभी के समय में आप देखोगे कि यूरोपियन कंट्रीज़ में जैसे हमारे यहाँ पे मसाला खाते हैं, है ना, हल्दी, मिर्ची, धनिया, तमाम तरह के मसाले हम खाते हैं, बट वहाँ पर स्पेशली जो पेपर है, ब्लैक पेपर है, वो काफ़ी फेमस थी। और जब यहाँ से भारत से वहाँ पर ब्लैक पेपर गया, साउथ इंडिया से स्पेशली कोलंबस, और उसके बाद आपके अलग अलग आपकी जो जर्नी हुई आपके वास्को डी गामा और the Columbus, तो वास्को the gamma और उसके बाद में जो ट्रेड हुए वहाँ पर और फेमस हुआ। उसके पहले भी बिफोर आपके सेकेंड सेंचुरी, थर्ड सेंचुरी, वहाँ पर भी हम रोमन लोगों से जो ट्रेड है वो ट्रेड वहाँ पर आपका किया करते थे, ठीक है। तो वहाँ पर जो काला सोना है वो काला सोना वहाँ पर आपका पहुँचता है या ब्लैक पेपर वहाँ पर पहुँचती है। जो ट्रेडर्स थे, जो व्यापारी थे, तो वो रोम जाते थे और रोम जाने का जो रास्ता था, जो सी के द्वारा या समुद्र के द्वारा, सी शिप्स वगैरह हैं उनके द्वारा बड़े बड़े जो कारवांस थे, बड़े बड़े जो उनके यात्रा मार्ग थे, उन यात्रा मार्गों को पालन करते हुए वो कारवांस लेके they reach to the आपके रोम जाते थे। वहाँ पर जाके रोम के अंदर बड़ा व्यापार जो है, बड़ा व्यापार वो लोग करते थे और कई सारी चीज़ें वहाँ से भी खरीद के भारत में लाते थे।
ठीक है। चलिए, जो रोमन जो गोल्ड कॉइन है, साउथ इंडिया में कई सारे एरियाज़ में आपको रोमन गोल्ड कॉइन मिलेंगे। उसका रीज़न यहाँ पर यह है कि आप ये नहीं बोल सकते कि रोमन्स का रूल यहाँ पर रहा होगा, खैर हो सकता है, ऐसी कोई जानकारी हमको नहीं है, बट फिर भी व्यापारी लोग वहाँ पर जाते थे और वहाँ के जो गोल्ड कॉइन, सोने के जो सिक्के हैं, वो भारत लाया करते थे, ठीक है। तो उसके द्वारा धीरे धीरे जो सी रूट है, उस सी रूट के द्वारा रोमन्स के साथ में व्यापार है वो भारतीयों का व्यापार स्टार्ट हुआ। कई सारे जो नए ट्रेड रूट्स हैं रोमन्स के साथ में, वो नए ट्रेड रूट्स या फिर व्यापारिक मार्ग हैं वो हमने इंट्रोड्यूस किए, व्यापारियों ने इंट्रोड्यूस किए। उसका सबसे इंपॉर्टेंट जो था कि अरेबियन सी या जो बे ऑफ बंगाल वाला रीजन था, तो वहाँ पर जो मानसून की विंड चलती, मानसून की जो हवाएँ चलती हैं, उन मानसून की हवाओं के साथ में व्यापारी जो है वो भारत में व्यापार करने आते थे। क्योंकि ये जो it's a local wind, जो आपको मैंने अगर ज्योग्राफी में आपको अगर पढ़ा होगा मुझसे, तो जो मानसून विंड है ये एक तरह का लोकल विंड है, स्थानीय पवनें हैं यहाँ पर जो एक पर्टिकुलर समय में भारत में चलती है, है ना। कि मानसून के टाइम पर अगर हम बात करें तो भारत सबके इंडियन सब कॉन्टिनेंट में वो जो पूरी जो आपकी जो हवाएँ हैं वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में एंटर करती है। तो व्यापारी इसी की हेल्प से एंटर करते थे, क्योंकि उस समय बड़े स्टीमर्स वगैरह नहीं हुआ करते थे कि आप व्यापारी मार्ग पे आ सके। तो उस प्रकार के जो स्टीमर्स हैं उन स्टीमर्स के द्वारा व्यापारी एंटर करते थे। और जब वो मानसून का सीज़न ख़त्म होता था, रिट्रीटिंग मानसून होता था, लौटता हुआ मानसून होता था, तो उसके साथ में वापस वो आपके री एंटर वहाँ पे, मतलब फिर से वहाँ से बाहर चले जाते। तो ये बड़ी लेवल पे ये चीज़ें वहाँ पर आपकी होती थी। उसके बाद कई सारे किंगडम्स हैं और कई सारे किंगडम्स कोस्ट के अकॉर्डिंग आपको अंडर वहाँ पे मिले। कोस्ट मतलब जो तटवर्ती एरिया है, उस तटवर्ती एरिया में आपको कई सारी जो किंगडम्स हैं, कई सारे आपके जो राजघराने हैं, वो राजघराने वहाँ पर आपको डेवलप हुए। उस समय उस पूरे एरिया में कई सारे हिल्स और रीजन्स, कई सारे रिवर वैलीज हुआ करती थी, स्पेशली जिसमें कावेरी जो रिवर वैली है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पूरा एरिया है। तो कई सारे दोआब्स और रीजन्स हुआ करते थे जहाँ पर बड़ी मात्रा में व्यापार हुआ करता था। और जो कावेरी वाला जो एरिया है, it's very most fertile area, काफ़ी ज़्यादा समृद्ध एरिया हुआ करता था उस पूरे रिवर वैली का। और व्यापार के हिसाब से भी और आपका बिजनेस के हिसाब, मतलब बिजनेस के हिसाब से, उसके अलावा एग्रीकल्चर के हिसाब से it's very important. उसके अंदर एक चीज़ होती है, it's called the मुवंदर, उसको बोला जाता था। तो तमिल एक वर्ड है, है ना, संगम पोयम में, जिसका मतलब होता है तीन चीफ आपके मुवेंदर का, तीन चीफ या तीन जो राजा हैं, तीन राजप्रमुख वहाँ पे हुआ करते थे। कौन थे ये लोग? तीन जो चेर, चोल और पांड, ये तीन डायनेस्टीज़ जो हैं, वो तीन डायनेस्टीज़ वहाँ पर आपको हुआ करती थी, जिनको मुवेंदर बोला जाता था तमिल के अंदर। तमिल जो संगम लिटरेचर है, जो आगे आने वाले क्लास लेक्चर्स में हम पढ़ेंगे, तो वहाँ पर उसको मुवेंदर बोला जाता था, ठीक है, वो टर्म उनके लिए यूज़ किया जाता था। अब इन लोगों का जो कैपिटल है, they have the two capital, दो राजधानी इनकी हुआ करती थी। एक राजधानी जो थी वो इनलैंड थी, मतलब समुद्र, मतलब आपके ज़मीन के बीच में लोकेटेड थी, और दूसरी जो कैपिटल थी वो कोस्टल एरिया में, मतलब बाहर के तटीय एरिया में हुआ करती थी, ठीक है, ताकि व्यापार वगैरह जब करते हैं रोमन से या बाकी देशों से अगर व्यापार करेंगे तो वो व्यापार के लिए इंपॉर्टेंट सेंटर हुआ करता था कोस्टल एरिया। और जो इनलैंड होती थी, जो अंदरूनी एरिया में जो कैपिटल हुआ करती थी, which is very important capital, मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया हुआ करता था।
जहाँ पर नॉर्मल आपका जो व्यापार है वो व्यापार करने के बाद इनलैंड एरिया में कैपिटल या एडमिनिस्ट्रेटिव एरिया है, प्रशासनिक एरिया है, वो वहाँ पर आपका हुआ करता था, ठीक है। इनमें दो जो इम्पोर्टेंट सिटी है, एक आपका पुहार है या उसको हम कावेरी पट्टनम के नाम से जानते हैं, ये चोला का इम्पोर्टेंट पोल हुआ करता था। और दूसरा जो कैपिटल था आपका मदुरई है, तो वो आपके पांड्या का कैपिटल हुआ करता था। तो जो कावेरी पट्टनम या पुहार और जो मदुरई है, these two are the very important capital उस समय पे हुआ करती थी। उसके बाद यहाँ पे जो चीफ थे, जो राजा थे यहाँ पे, तो इनका जो काम था वो टैक्स नहीं वसूलते थे, है ना। जैसे आपको पहले भी मैंने आपको बताया था कि महाजनपद के समय से टैक्स वसूलने का जो सिस्टम है या टैक्स कलेक्शन का सिस्टम स्टार्ट हुआ, बट यहाँ पर क्या था कि यहाँ के जो राजा थे वो टैक्स कलेक्ट नहीं करते थे। जो भी व्यापारी अलग अलग जगह जाके व्यापार करते थे, अपना बिजनेस करते थे, और वहाँ से जो पैसा इकट्ठा करते थे उसमें से कुछ गिफ्ट हैं, कुछ जो उपहार वगैरह हैं, वो अपने राजाओं को दे दिया करते थे। तो उसके कारण उनका जो साम्राज्य है वो साम्राज्य चला करता था, उनको ज़्यादा उसके अंदर दिक्कत नहीं होती थी, ठीक है। उसके अलावा वो लोग बहुत ज़्यादा आपके जो मिलिट्री एक्सपेडिशन है या मिलिट्री युद्ध वगैरह है, तो वो बहुत ज़्यादा मिलिट्री युद्ध वगैरह नहीं होते थे, तो बहुत बड़ी आर्मी रखने की उनको ज़रूरत नहीं पड़ती थी। तो जो भी कलेक्शन वहाँ पे आपका होता था वो लोग आपस में उसको बांट लेते थे, है ना, सब राज्य आपस में बांट लेते थे, तो उसके कारण ज़्यादा युद्ध वगैरह करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। खैर उसके बाद में आगे आने वाले समय में चोल, चेर, पांड्या इनके बीच में कई सारे जो वॉर्स हैं, कई सारे वॉर्स उस पर्टिकुलर एरिया को लेके हुए। जैसे कावेरी पट्टनम पे कई बार हमला हुआ, मदुरई पे पांड्या कैपिटल पे कई बार हमले हुए, तो चीज़ें आगे वहाँ पर आपको हुई थी, ठीक है। तो इस प्रकार से जो चीफ्स थे या जो आपके जो मुखिया थे वो टैक्स कलेक्शन के बजाय आपके जो गिफ्ट्स हैं उन गिफ्ट्स का कलेक्शन किया करते थे, ठीक है। उसके बाद साउथ इंडिया में आप देखेंगे कि टू हंड्रेड ईयर्स अगो आपका two hundred year later, उस पूरे पीरियड के बाद पूरे साउथ इंडिया में जो सतवाहन रूल है, स्पेशली आपके जो महाराष्ट्र का एरिया है, कर्नाटका का एरिया है, उस पूरे एरिया के अंदर सतवाहन डायनेस्टी है, वो सतवाहन डायनेस्टी वहाँ पर आई। और वहाँ पर एक इंपॉर्टेंट राजा हुआ करते थे, उनका नाम था गौतमीपुत्र सतकर्णी, ठीक है। तो ये स्पेशली गौतमीपुत्र सतकर्णी है, उनका एक इंस्क्रिप्शन आपका जो उन्होंने वहाँ पे लिखा है उनकी मदर के द्वारा, it's called Gautami Balashri. तो उन्होंने जो उनकी मदर थी गौतमी, उन्होंने एक इंस्क्रिप्शन या एक शिलालेख वहाँ पर आपका लिखा था। और ये एक इंपॉर्टेंट राजा हैं जो स्पेशली अपनी माँ के नाम से जाने जाते हैं। इन्होंने अपनी माँ का जो नाम है वो इंस्क्रिप्शन में और कई सारी जगह उपयोग किया है। तो उनका रूल हुआ करता था उस पूरे एरिया में सतवाहन डायनेस्टी के अंदर। और ये आ, उनको लॉर्ड ऑफ दक्षिण पंथ या दक्षिण पथ के स्वामी के नाम से जो आपके गौतमीपुत्र सतकर्णी हैं उनको जाना जाता था। अब दक्षिण का पथ मतलब क्या? दक्षिण का पथ मतलब जहाँ से दक्षिण में हम जा रहे हैं। तो जो सतवाहन का पूरा जो एरिया है, खानदेश और उसके नीचे का पूरा एरिया, जहाँ पर बाद में बहमनी और बाकी सल्तनत इस्टेब्लिश हुई, तो वहाँ का जो दक्षिण पथ का जो पूरा रीजन था उस रीजन में वो लोग एंटर करते थे। और वहाँ से आने का जो रास्ता था दक्षिण में जाने का, उस दक्षिण पथ के रास्ते को उन्होंने कैप्चर कर रखा था। तो इसलिए उनको दक्षिण पथ के स्वामी के नाम से जाना जाता था। ठीक है, ये बात हुई आपके राजाओं की। अब हम बात करते हैं वहाँ के सिल्क रूट जो था, आपका रेशम मार्ग था, उस रेशम मार्ग के बारे में। तो चाइना के अंदर जो रेशम है वो काफ़ी बड़ी लेवल पे डेवलप होता था और अगर आपने रेशम आपने जनरली देखा ही होगा तो एक बहुत ही एक ग्लॉसी कलर वाला और एक सिल्क का एक बहुत ही अच्छा मतलब रिच कलर दिखने वाला एक कपड़ा होता है, जो स्पेशली जो ककून्स हैं उन ककून्स के द्वारा वहाँ पर आपको बनाया जाता है। ठीक है, और ये जो ककून होते हैं वो उसके जो सिल्क वॉर्म्स होते हैं उसके कारण मतलब ककून से पूरा उसके सिल्क वॉर्म है वो सिल्क वॉर्म से पूरा बनाया जाता है। जब हम सिक्स क्लास की साइंस पढ़ेंगे तो वहाँ पर पूरा उसका डिटेल स्टडी दिया है कि कैसे उसको बनाया जाता है। अब वो जो थ्रेड उससे निकलता है, जो धागा निकलता है, उस धागे से जो कपड़ा है वो कपड़ा बनाया जाता है। अब इस कपड़े को बनाने के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी दुनिया में किसी के पास नहीं थी। सबसे पहले चाइनीज़ लोग थे, उन्होंने आज से सेवन थाउजेंड ईयर पहले, सात हज़ार साल पहले उस रेशम से कपड़ा बनाने की जो मेथड है वो मेथड इंट्रोड्यूस की। और उसके बाद आप यकीन नहीं मानेंगे, उसको सब कई सालों तक, हज़ारों सालों तक उसने सीक्रेट रखा कि उससे कपड़ा कैसे बनाया जाता है, ताकि दुनिया के जो बाकी देश हैं, बाकी जो लोग हैं वो न बना ना सकें और उनका जो व्यापार है वो व्यापार ना हो, मतलब उनका व्यापार जो है वो चलता रहे। तो हज़ारों सालों तक अपना जो मोनोपोली है वो मोनोपोली उस चाइनीज़ कपड़े के ऊपर या उस रेशमी कपड़े के ऊपर उन लोगों ने बनाया है, है ना। अब वहाँ के राजा वगैरह क्या करते थे कि मतलब कई सारे जो लोग थे वो चाइना जब व्यापार करने जाते थे तो वहाँ से व्यापार करते टाइम जो सिल्क रूट से जो रेशम का कपड़ा है वो लेके आते थे। अब जिस रास्ते से वो लोग सिल्क का कपड़ा लेने जाते थे, घोड़ों पे या खच्चर पे, कैमल्स वगैरह पे, उसको सिल्क रूट बोला गया, रेशम मार्ग बोला गया कि रेशम का मार्ग जो है वो रेशम का मार्ग था। और वो रेशम मार्ग पूरे भारत में डेवलप हुआ। एवं वो रेशम रेशम मार्ग वहाँ से लेके जो यूरोप है, रोमन है, तो रोमन साम्राज्य तक वहाँ पर आपको जाता था। ठीक है, उसके अलावा जो चाइनीज़ रूलर्स थे वो क्या करते थे कि जो रेशम का कपड़ा था तो वो स्पेशली ईरान या वेस्ट एशिया के जो अपने जो राजा वगैरह थे, किंग्स वगैरह थे, उनको गिफ्ट में दिया करते थे। और उन राजाओं की बड़ी क्यूरियोसिटी होती थी, यार ये कपड़ा कैसा है, कैसे बनता है, इस और कपड़ा चाहिए, तो और डिमांड है, तो और डिमांड के वो लोग फिर व्यापार करने फिर वहाँ पर जाते थे। तो एक प्रकार से वो छोटा सा डेमो दिखा के लोगों को अट्रैक्ट करते थे कि भैया आके व्यापार करें। हमेशा से चालाक रहे हैं चीनी, अगर आप देखोगे पूरे इतिहास में। ठीक है, उसके बाद एक फैशन बन गया, राज राजा या जो रिच लोग थे उनके अंदर एक रेशम का कपड़ा पहनना, it's a status symbol. जैसे एल्यूमिनियम का स्टोरी मैंने आपको सुनाया था, सेम उसी प्रकार से ये जो था वहाँ पर आपका डेवलप हुआ। उसके बाद it's very expensive, काफ़ी महंगा हुआ करता था। रीज़न उसका महंगा होने का क्या था कि जहाँ से एक तो चाइनीज़ उसको काफ़ी ऊंचे दामों पे बेचते थे, उसका दूसरी बात कि जहाँ से उसको लाया जाता था तो वो काफ़ी डेंजरस रूट हुआ करते थे, है ना। वहाँ पे जो यात्रा मार्ग थे काफ़ी डेंजरस हुआ करते थे, माउंटेन्स थे, डेजर्ट्स थे, उन डेजर्ट्स से होते हुए टकला मकान और पूरा एरिया होते हुए वो यहाँ पर आपका आते थे। तो उसको लाना एक बड़ा चैलेंज था, बड़ा एक कठिन काम हुआ करता था, उसके कारण उसका जो प्राइस था वो प्राइस भी ज़्यादा हुआ करता था, ठीक है। उसके बाद सेंट्रल एशिया में एक राजा हुआ कुषाण, कुषाण राजा हुआ आपके कनिष्क। तो कनिष्क के टाइम पर पूरा जो यात्रा मार्ग है कनिष्क के कंट्रोल के अंदर वहाँ पर रहा, है ना। कुषाण्स ने उस पूरे जो ट्रेड रूट था उस पूरे ट्रेड रूट को सदियों तक वहाँ पर कैप्चर करके रखा, ठीक है। उसमें दो इंपॉर्टेंट सेंटर्स हुआ करते थे आपके कुषाण्स के, एक था आपका पेशावर और दूसरा था आपका मथुरा। तो ये दो इंपॉर्टेंट जो सेंटर्स हुआ करते थे, यहाँ से फिर पेशावर और फिर मथुरा है, उसके द्वारा अलग जगह व्यापार होता था। उसके अलावा जो तक्षशिला एक जगह थी वहाँ पर, अभी भी तक्षशिला है, तो ये जो तक्षशिला है वो एक इम्पॉर्टेंट एरिया उन्होंने अपनी किंगडम में ऐड किया, एक इम्पॉर्टेंट जो ट्रेड रूट है उसके रूप में डेवलप हुआ। उसके बाद में आगे जाके सूरत और उज्जैन है, ये एक ट्रेड रूट के रूप में डेवलप हुआ। तो सेंट्रल एशिया के रीजन से एक इम्पॉर्टेंट जो ये ट्रेड रूट है रोमन एम्पायर का, वो इस एरिया से यहाँ पर आपका जाता था, जो हमारे जो ऊपर कश्मीर और पूरा जो रीजन है कश्मीर और अभी जो पी ओ के और वो पूरा जो रूट है जहाँ पर अभी चाइना ने सिल्क रूट बनाया है या जो ट्रेड मार्ग आपका बनाया है चाइना जो इकोनॉमिक कॉरिडोर उन्होंने बनाया है, ठीक है, सी पी आई सी वगैरह बनाया, तो वो पूरा रूट जो है वो पुराना रूट हुआ करता था। अब जो कुषाण्स थे, they are the first जिन्होंने गोल्ड कॉइन या सोने के सिक्के हैं वो सोने के सिक्के वहाँ पे जारी किया। और ये माना जाता है कि जब सोने के सिक्के उन्होंने जारी किए तो कहीं ना कहीं ये जो गोल्ड कॉइन थे ये आपके जो रोमन्स थे उनसे इंस्पायर होके या उनसे प्रभावित होकर सोने के सिक्के भारत में चलाए थे, क्योंकि जो रोमन्स थे वो सोने के सिक्के लिए काफ़ी फेमस हुआ करते थे। उसी के साथ में जब व्यापारी यहाँ से बाहर गए तो भारत में बुद्धिज़्म ऑलरेडी डेवलप हो चुका था, तो बाकी एरियाज़ में उन्होंने जो बुद्धिज़्म है उस बुद्धिज़्म का डेवलपमेंट, उसका विकास वहाँ पे किया। जहाँ पर जो कुषाण थे आपके कनिष्क, तो उन्होंने तकरीबन उन्नीस सौ साल पहले, नाइनटीन हंड्रेड ईयर अगो, कनिष्क ने इस पूरे एरिया पे जो कुषाण रूलर थे उन्होंने बुद्धिज़्म का स्प्रेड है वो बुद्धिज़्म का स्प्रेड किया। एवं जो चौथी जो बुद्धिस्ट काउंसिल थी, चतुर्थ बुद्ध संगति है, वो बुद्ध संगति उन्होंने ऑर्गेनाइज़ की कश्मीर में और अलग अलग लोगों से वहाँ पर आपका डिस्कशन किया, अलग अलग व्यापारियों से। कश्मीर का रीज़न ये हो सकता है वहाँ पे कि अलग अलग आपके जो चाइना से अलग अलग रूलर्स या उस पूरे एरिया से अलग अलग जो लोग आए थे उन लोगों ने वहाँ पर रह के डिस्कशन उसके अंदर किया होगा, ठीक है। उसके बाद एक अश्वघोष करके उनके दरबार में, कनिष्क के दरबार में एक स्कॉलर हुआ करते थे, एक राइटर या एक बहुत जाने माने विज्ञान आपके कानूनविद या फिर आप बोल सकते हो एक स्कॉलर हुआ करते थे। उन्होंने बुद्ध चरित्र नाम की एक किताब है, वो किताब वहाँ पर आपको लिखी जहाँ पर बुद्ध की पूरी बायोग्राफी है, वो बायोग्राफी वहाँ पर आपको मेंशन की। अब उस समय यहाँ पर यह था कि उस समय उन्होंने संस्कृत के अंदर राइटिंग करना शुरू कर दी। अगर इसके पहले आप देखोगे कि बुद्ध का जो स्टार्टिंग समय था वहाँ पर वो लोग प्राकृत के अंदर जो है पाली और जो प्राकृत भाषा है वो पाली और प्राकृत भाषाएँ वहाँ पर आपको चलती थी, उनके अंदर राइटिंग्स वहाँ पर किया करता था। लेकिन वो समय आपके आया कि धीरे धीरे ब्राह्मणिज्म डेवलपमेंट ज़्यादा होने लगा, ब्राह्मणवाद स्टैब्लिश होने लगा, और संस्कृत एक इंपॉर्टेंट लैंग्वेज बन गई, तो उन्होंने संस्कृत के अंदर चीज़ों को लिखना स्टार्ट किया, ठीक है। उसके साथ में एक नया जो एक धर्म है या एक जो बुद्धिस्ट का एक नया सेक्ट है, एक नया, उसको बोलते हैं महायान बुद्धिज़्म। तो वो महायान बुद्धिज़्म उन्होंने डेवलप किया। इसके पहले ऑलरेडी जो हीनयान था वो हीनयान चल रहा था, तो कनिष्क के टाइम पे जो महायान है उस महायान का बहुत बड़े लेवल पे डेवलप हुआ। खैर ये चीज़ें ऑलरेडी अगर आप महायान की हम बात करें तो हर्षवर्धन के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा फेमस था, उन्होंने उसको काफ़ी प्रोपोगेट किया। बट इनके समय में जो महायान और जो हीनयान है वो दो अलग अलग जो पार्ट हैं उनमें विभाजित हुए, दो अलग अलग सेक्ट में डेवलप हुए, ठीक है। अब पहला जो बदलाव आया जब हीनयान जब हम लेके आए और महायान जब आया सॉरी, तो दो इंपॉर्टेंट फीचर उसके वहाँ पर आपके डेवलप हुए। पहला जो था उसके अंदर कि जो बुद्धिस्ट जो बुद्ध थे उनको पूजा की जाती थी, आपके पीपल का जो पेड़ है या जो व्हील है, जो जो turning wheel of the Buddha जो हम बोलते हैं, उनका जो चक्र है जो हमारे जो नेशनल फ्लैग है उसके अंदर भी है, या कमल का फूल है, लोटस है, उन चीज़ों से हम लोग उसको रिप्रेजेंट करते थे, है ना। तो उन लोगों से बुद्धिज़्म का रिप्रेजेंटेशन होना स्टार्ट हुआ, ठीक है। उसके बाद जो मथुरा है वहाँ पर डेवलपमेंट काफ़ी हुआ। उसके बाद जो बोधिसत्व है, बोधिसत्व के अंदर डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ कि लोग बोधिसत्व की पूजा करना स्टार्ट कर दिया, बोधिसत्व को मानना स्टार्ट कर दिया। अब ये क्या कंसेप्ट था, पहले माना जाता था कि किसी भी व्यक्ति को अगर मोक्ष चाहिए या अगर हम बोलेंगे कि निर्वाण चाहिए तो उस निर्वाण के लिए उसको जो तपस्या है वो तपस्या करना पड़ती है और उसके बाद वो एक मॉन्क बनना पड़ता है, एक साधु बनना पड़ता है, बुद्धिस्ट मॉन्क बनेंगे, उसके बाद उसको निर्वाण की प्राप्ति वहाँ पर आपको होगी। बट जो बोधिसत्व का जब कंसेप्ट आया तो बोधिसत्व के कंसेप्ट में मेन चीज़ यहाँ पर ये थी कि कोई भी व्यक्ति को निर्वाण या आपको जो मोक्ष है, साल्वेशन मिल सकता है और उसको हेल्प करेंगे बोधिसत्व। तो बोधिसत्व जो थे वो वो ऐसे लोग थे जिन्होंने बाकी लोगों को जो निर्वाण है वो निर्वाण की प्राप्ति करवाई। तो ये एक तरीके से ये एक मीडियम बने, एक आपके एक माध्यम बने लोगों को निर्वाण प्राप्ति में। और बोधिसत्व का सिंपल सा मतलब है ऐसे व्यक्ति जो दूसरे लोगों को निर्वाण प्राप्ति करवाते हैं, they help other to get the nirvana, ठीक है। खुद निर्वाण नहीं लेते, वो सबसे आखिरी में निर्वाण लेंगे, सब लोग निर्वाण ले लेंगे उसके बाद। जैसे हिंदुज़्म में आप देखोगे कि पंडित होते हैं तो पंडित लोगों को मोक्ष दिलवाते हैं, लेकिन वो बोलते हैं कि हमारा मोक्ष बाद में होगा, तो लोगों को मोक्ष की पूजा वगैरह करवाते हैं। तो ये पूजा तो नहीं करवाते थे, लेकिन लोगों को एक मोक्ष का जो रास्ता है, एक जो पाथ है, वो मोक्ष का पाथ लोगों को दिखवाते थे और लोगों की हेल्प करते थे मोक्ष को प्राप्त करने में। तो बोधिसत्व उस समय में काफ़ी ज़्यादा डेवलप हुए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हुए। तो ये जो दो बड़े बदलाव हैं, पहला आपका जो सिंबल से पूजा है और दूसरा जो है आपके बोधिसत्व है, तो ये दो बड़े बदलाव जो है वो महायान के कारण डेवलप हुए, ठीक है। उसके बाद बोधिसत्व की जो पूजा है Central Asia, China, Korea, Japan, इन सब एरियाज़ में जो पद्मपानी है या अवलोकितेश्वरा है, इनकी बड़ी मात्रा में पूजा की जाने लगी। बोधिसत्व काफ़ी डेवलप हुए, ठीक है, क्योंकि वो लोगों को निर्वाण की प्राप्ति जो है, निर्वाण की प्राप्ति करवाते थे। अब उसके बाद जो रोमन का जब इन्फ्लुएंस हुआ, रोमन का जब आगमन हुआ, उसके कारण जो मूर्ति मूर्तियाँ हैं भारत के अंदर, या अगर हम बात करेंगे जो स्कल्पचर है, उन स्कल्पचर्स में काफ़ी चेंजेस वहाँ पर आए।
यहाँ पर आपको दो इमेजेस दिख रही हैं। पहली जो इमेज है वो पहली इमेज जो है वो मथुरा स्कूल की है, है ना, जो आपके image of the Buddha from the Mathura है, और दूसरी जो इमेज है वो आपके तक्षशिला की है। तो दोनों में आपको एक बड़ा अंतर दिखेगा, दोनों में आपको जो बदलाव है वो बदलाव वहाँ पे दिखेगा। एक इमेज के अंदर जो है बुद्ध को काफ़ी हट्टा कट्टा और बड़ा दिखाया, मतलब बड़ा दिखाया गया है। जैसे यहाँ पर आप देखोगे तो उनको काफ़ी बुलिश दिखाया गया है, काफ़ी मोटा ताज़ा दिखाया गया है तक्षशिला वाली इमेज के अंदर, ठीक है। जबकि जो मथुरा वाली इमेज है उस मथुरा वाली इमेज में आप देखोगे कि बुद्ध को एक सिंपल तरीके से एक जूड़ा बनाए दिखाया गया है, है ना। यहाँ पर पीछे यहाँ पर एक जो हैलो है वो नहीं है, यहाँ पर एक हैलो है। अब अभी देखोगे यहाँ पर बुद्ध ने जो है एक ड्रेपरी या एक जो शॉल वगैरह है वो ओढ़ा हुआ है, ठीक है। तो ये एक बड़ा चेंज है इसके अंदर। अब यहाँ पर आपको बुद्ध को काफ़ी सिंपल है, यहाँ पर बुद्ध का अगर आप फेस देखोगे तो फेस काफ़ी बड़ा है। जो रोमन गॉड होते थे, है ना, उन रोमन गॉड की तरह उन्होंने इनका इमेज बनाने की कोशिश की है, स्कल्पचर है। तो कहीं ना कहीं जो उनका जो इन्फ्लुएंस था, रोमन जो इन्फ्लुएंस था, वो भारत के अंदर देखा जाता था, ठीक है। उसके बाद इस एरिया में कई सारे राजा रानी थे, उन लोगों ने जो किंग और क्वींस थे उन्होंने कई सारे जो मॉन्यूमेंट्स हैं वो मॉन्यूमेंट्स बनवाए, कई सारी जो केव्स हैं उन केव्स का निर्माण करवाया। कुछ केव्स थी जो मर्चेंट्स थे, जो व्यापारी थे, उन्होंने खुद ने बनाई, और जो कुछ जो केव्स थी वो राजा रानियों के जो आदेश है उनके आदेश पे बनाया गया। अब उसके बाद अशोक और उसके समय पे अलग अलग एरियाज़ में श्रीलंका है, म्यांमार है, थाईलैंड है या साउथ ईस्ट एशिया है, इन रीजन्स के अंदर बुद्धिज़्म का जो मैसेज है वो अलग अलग मैसेज भेजना स्टार्ट किया और बुद्धिज़्म को उस पूरे एरिया में धीरे धीरे डेवलप करना स्टार्ट हुआ, ठीक है। उसका जो पिलग्रिमेज थे, जो व्यापारी लोग थे, तो व्यापारी जो होते थे तो मैन एंड वुमेन जो अलग अलग जगह जर्नी करते थे पूजा पाठ करने के लिए, वर्शिप के लिए, तो वो पिलग्रिमेज होते थे, ठीक है। अब व्यापारी नहीं मानेंगे इनको क्योंकि व्यापार नहीं करते थे, ये यात्रा के लिए अलग अलग जगह जाते थे। तो जैसे अभी भी हम लोग तीर्थ यात्रा पे जाते हैं या कुछ लोग हज पे जाते हैं तो वो हज वगैरह होती है, उसी प्रकार से ये लोग पिलग्रिमेज पे जाते थे। तो कई सारे पिलग्रिमेज, कई सारे जो तीर्थ यात्री हैं वो भारत आए। जो सबसे इम्पोर्टेंट जो तो फाह्यान था, जो चाइनीज़ ट्रैवलर था, और ये तकरीबन सिक्सटीन हंड्रेड ईयर अगो, सोलह सौ साल पहले जो है भारत के अंदर इसने एंटर किया। उसके बाद ज़ुआंगज़ेंग थे जो तकरीबन चौदह सौ साल पहले भारत आए। इक्सिंग आपका आइक्विंग था जो तकरीबन ज़ुआंग आपका ज़ुआंगजेंग है, उसके पचास साल बाद भारत यहाँ पर आप, आता है। अब ये जितने भी व्यापारी भारत में आए, इनको आने का जो मेन रीज़न था, वो आने का मेन रीज़न ये था कि भारत का जो कल्चर है, यहाँ पर जो बुद्धिज़्म का डेवलपमेंट है, उसको समझ सकें। अब जब आते थे तो यहाँ पर कई सारी जो मनुस्क्रिप्ट्स वगैरह हैं, वो कई सारी मनुस्क्रिप्ट्स या कई सारी जो राइटिंग्स है वो अपने साथ में वहाँ पर आपको ले जाते थे, ठीक है। जैसे अगर हम बात करेंगे ज़ुआंगज़ेंग की, तो ये यहाँ से जब चाइना वापस गए तो इनके साथ में कई सारा आपका जो सोना चांदी सैंडलवुड मतलब जो चंदन होता है, छः सौ मनुस्क्रिप्ट अपने साथ में ले गए, जिनमें पचास मनुस्क्रिप्ट तो उनके जाते जाते वहाँ पर आपकी ख़त्म हो गई, वो खो गई। और वहाँ पर जाके फिर उन्होंने उसको रीड किया, बुद्धिज़्म के बारे में जो नॉलेज था वो अपने लोगों को वहाँ पर आपका जो ज्ञान है उसका ज्ञान उन्होंने वहाँ पर दिया, ठीक है। तो इस प्रकार से कई सारे आपके व्यापारी लोग हैं भारत में आए और काफ़ी बड़ा डेवलपमेंट वहाँ पर आपका होता है। उसका जो नालंदा है, Nalanda it's very important Buddhist centre हुआ करता उस समय पे, लर्निंग का सेंटर हुआ करता था। ज्ञान जो है अभी भी नालंदा आप सुनोगे तो नालंदा यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट ने फिर से री इस्टेब्लिश किया है, बिहार के अंदर आपका लोकेटेड है। तो यहाँ पर जो मोनेस्ट्रीज़ वगैरह हैं या आपके एक बड़ा सा मोनेस्ट्री बनाया गया जहाँ पर लोग आके पढ़ते थे, एजुकेशन आपका गेन करते थे। नालंदा और तक्षशिला दो एक इंपॉर्टेंट सेंटर्स हुआ करते थे। इवन यहाँ पर जो टीचर्स थे वो काफ़ी ज़्यादा हाईली डेवलप्ड टीचर थे और बुद्धिज़्म को लेके काफ़ी जो लर्निंग है, लर्निंग यहाँ पे हुआ करती थी, ठीक है। काफ़ी स्ट्रिक्ट रूल हुआ करते थे। ये बोला जाता है कि अगर कोई भी व्यक्ति यहाँ पर एडमिशन लेने आता था तो जो गेट कीपर्स थे, जो आपके जो दरबान होते थे या दरवाजे पे जो सिक्योरिटी गार्ड्स होते थे, पहले उनके क्वेश्चंस का आंसर करना पड़ता था और अगर आपने उनके क्वेश्चंस का आंसर कर दिया तो आपको अंदर आने दिया जाता था। फिर एक टफ एग्ज़ाम होती थी, उस एग्ज़ाम में आपका सिलेक्शन होता था। तो भैया पहले जब आप फॉर्म भरने जा रहे हो तभी आपको रोक के उन्होंने क्वेश्चन वहाँ पे पूछ लिया। तो ऐसे ही हो गया कि आप किसी एग्ज़ाम का एम पी पी एस सी का फॉर्म भरने एम पी ऑनलाइन पे गए और एम पी पी एस सी वालों ने आपसे पचास क्वेश्चन वहाँ पे पूछ लिए कि भैया बताओ ये क्या होता है, है ना। तो उनसे क्वेश्चन आपसे पूछ लिए। तो it's very tough उस समय पे कि उसमें एंट्री करना या वहाँ पर बिजनेस मतलब वहाँ पर एंट्री करना ही बड़ा मुश्किल हुआ करता था। उसके बाद धीरे धीरे भक्ति का डेवलपमेंट हुआ, भक्तिज्म का डेवलपमेंट हुआ। अब इसके पीछे का जो रीज़न है कि भक्ति का जो डेवलपमेंट है, अब इस समय जो ब्राह्मणिज्म है वो ब्राह्मणिज्म काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो चुका था, है ना। अब इसमें ये था कि जो आम लोग हैं या जो ऐसे लोग हैं जो बुद्धिस्ट को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते या हिंदू धर्म में ही रहना चाहते हैं, बट उनको आम लोगों के द्वारा मतलब जो स्पेशली जो ब्राह्मण्स थे उनने एक्सेप्ट नहीं किया, उनको मंदिरों में जाने का अलाउ नहीं किया या ये सब चीज़ें हुई। तो उस समय पे जो भक्ति भक्ति है, भक्ति उस समय डेवलप हुई। भक्ति एक वर्ड है भज, जिसका मतलब होता है टू डिवाइन और शेयर, कि विभाजित करना या हिस्सा करना। तो भज वहाँ से आपका डेवलप हुआ और इसके अंदर भज के अंदर जो है अभी आप देखोगे कि भगवान से लो लगाना है, भगवान से आपका मिलना है। अब भक्ति करने के लिए आपको मंदिर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, भक्ति से ही बाद में जो भजन है, भजन आपके डेवलप हुए। तो अगर आपको भगवान की पूजा करना है तो आपको सिर्फ भजन घर में आप कर सकते हैं या भगवान की जो पूजा है घर में बैठ के कर सकते हैं, उसके लिए आपको टेम्पल में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो टेम्पल जो एंट्री को लेके प्रॉब्लम्स थी या वो जब चीज़ें थी उनको दूर करने के लिए, या कोई आपका जो पिलग्रिमेज है या कोई व्यक्ति है जो व्यापार कर रहा है, वो अलग अलग देशों में जाके व्यापार कर रहा है, अब हर जगह तो मंदिर है नहीं उसके लिए अवेलेबल, तो वहाँ पर वो भक्ति किया करता था, मतलब भगवान की पूजा इस प्रकार से भक्ति किया करता था। तो भक्ति भगवत या भागवत है, तो भगवान है, उनके प्रति लोगों का इन्फ्लुएंस धीरे धीरे बढ़ा, है ना। तो बाद में कई सारे संत हैं, आप अगर हम आगे जब बढ़ेंगे तो कई सारे संतों के बारे में बात करेंगे जिन्होंने भक्ति मूवमेंट उसको धीरे धीरे डेवलप हुआ।
कई सारी जो उन्हें इंपॉर्टेंट जो भजन थे वो भजन वगैरह लिखे, कई सारे भक्ति के सूत्र लिखे, जहाँ पर आम इंसान अपने घर में बैठ के या कहीं यात्रा के अंदर भगवान को याद कर सकता था। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ पे निकल के आया कि पूजा करने के लिए आपको मंदिर में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप बाहर से ही वर्शिप कर सकते हैं, कहीं और से वर्शिप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसी समय में आप देखोगे कि कई सारे डेटीज़ वगैरह हैं, तो वो हिंदुज़म के अंदर कई सारे डेटीज़ इस्टेब्लिश आपके आए। जैसे एक वराह अवतार है हमारे विदिशा में, तो विदिशा में एक भगवान विष्णु का एक वराह अवतार वहाँ पर आपको दिखाया गया है, है ना। ये वराह के रूप में उन्होंने अवतार लिया है। एरन नाम की जगह है, आप जानते होंगे, एम पी के स्टूडेंट हैं आप लोग। तो वहाँ पर जो बोर है या फिर आपका जो वराह है उसके रूप में भगवान ने अवतार लिया। कई सारी दूसरी डेटीज़ शिव, विष्णु या दुर्गा वगैरह हैं, इनका काफ़ी डेवलपमेंट उस एरिया में हुआ, इनकी पूजा करना लोगों ने स्टार्ट कर दिया। तो धीरे धीरे जो गॉडेस वर्शिप है वो गॉडेस वर्शिप या जो देवियों की पूजा है वो स्टार्ट हुई। साथ में शिव और विष्णु है उनकी पूजा तो होती थी, है ना। और उनके द्वारा फिर इन्हीं भगवानों की जो भक्ति है वो भक्ति की जाती थी। विष्णु के भजन, फिर विष्णु के अलग अलग अवतार हैं, तो स्पेशली राम और कृष्ण दो इंपॉर्टेंट अवतार हुए। शिव जो है उनके भगवान जो हनुमान है उनको अवतार माना जाता है। शिव भगवान के अलग अलग अवतार या अलग अलग उनको डेटी के रूप में पूजन है, वो पूजन यहाँ पर आपका स्टार्ट हुआ। तो भक्ति जो जनरली थी इसको एक तरीके से एक डिवोशन के रूप में देखा गया कि एक व्यक्ति किस प्रकार से भगवान से जाके जुड़ सकता है, अपनी जो खुद की डेटी है वो खुद की डेटी को चुन सकता है। अब उस समय हिंदू धर्म में भी क्या था, अलग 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 चीज़ें हुआ करती थी। कुछ लोग जो है वो शिव को मानते थे, शैविज़्म उनको बोला जाता था। कुछ लोग विष्णु को मानते थे, वो वैष्णव हुए। कुछ लोग दुर्गा को मानते थे, तो दुर्गा को मानने वाले जो लोग थे वो शक्तिज़्म हुए, शक्ति की पूजा करते थे। और बाद में जाके ये अलवर और नयनार जब साउथ में गए तो वो अलवर और नयनार के रूप में यहाँ पर आपके डेवलप हुए, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि भक्ति का जो विकास है, भक्ति का विकास पूरे भारत में यहाँ पर आपका होता है, एवं साउथ इंडिया और नॉर्थ इंडिया दोनों रीजन के अंदर। अब उसके बाद जो भक्ति है वो कोई भी कर सकता है, कोई भी व्यक्ति जो किसी भी जाति का हो, किसी भी जेंडर का हो, सभी लोग उसकी पूजा कर सकते हैं। पहले थोड़ा सा ये था कि महिलाओं को पूजा पाठ करने की इजाज़त नहीं थी, फिर धीरे धीरे महिलाओं को भी इजाज़त दी गई, महिलाएं जो है वो शास्त्र पढ़ सकती थी, उनके अंदर पारंगत हो सकती। तो ये काफ़ी बड़ा डेवलपमेंट हुआ। और भक्ति जो है स्पेशली जो गॉडेस वर्शिप है वो गॉडेस वर्शिप स्टार्ट हुई। और उसके अंदर अभी यहाँ पर जो सेक्रीफाइस है या सेक्रीफाइस या फिर आप बोल सकते हैं जो दान दक्षिणा है, उस दान दक्षिणा की कोई ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। तो पहले दान दक्षिणाओं के रूप में इंसानों की बलि दी जाती थी, इसके बाद जानवरों की बलि दी जाती थी, फिर जो ब्राह्मण्स होते थे उनको रुपया पैसा दान करना पड़ता था। लेकिन भक्ति के अंदर आपको किसी प्रकार की दान की ज़रूरत नहीं थी, किसी सेक्रीफाइस की ज़रूरत नहीं थी। तो ये स्पेशली जो सेक्रीफाइस, विदाउट सेक्रीफाइस जो भक्ति है वो स्टार्ट हुई, जो आम लोगों तक या गरीब लोगों तक जो भक्ति है वो भक्ति वहाँ पर आपकी पहुँचती है, है ना। किसी भी भगवान को आप अपने इनर माइंड से या आपके जो कंसाइसनेस है उससे उस भगवान की पूजा कर सकते हैं, अपने हृदय से भगवान से आपके कनेक्ट हो सकते हैं। तो ये काफ़ी बड़ा जो डेवलपमेंट है वो समय यहाँ पर आपका भक्ति के द्वारा यहाँ पे हुआ। अब यहाँ पर एक वर्ड था हिंदू, तो जो हिंदू वर्ड है, अब ऐसा बोला जाता है कि जो हिंदू वर्ड है ये पहली बार राजा राम मोहन रॉय के द्वारा यूज़ किया गया। खैर ये देवदत्त पटनायक का बोलना है, मैं उससे शायद I am not hundred percent sure, क्योंकि वो एक बहुत जाने माने स्कॉलर है, तो उन्होंने ये बात बोली थी और हो सकता है कि वो गलत हों या सही हो, जो भी हो। तो हिंदू जो वर्ड है ये आ, जो इंडस रिवर है, तो एक टर्म है इंडिया, तो जो हमारे देश का नाम है, तो जो इंडस रिवर के आसपास जो लोग रहते थे उनको इंडस के आसपास के लोग थे उनको धीरे धीरे इंडिया बोला गया। इंडिया से वो फिर हिंदू है तो हिंदू हो गया। तो जो अरब्स लोग आए या बाकी जब लोग आए तो they can not pronounce Indus, तो उन्होंने हिंदस से जो हिंदू है तो हिंदू आपका हो गया, तो वो लोग उसको प्रोनाउंस नहीं कर पाते थे। तो अरेबियन लोग जो बाकी लोग थे उन्होंने उसको हिंदू कहना स्टार्ट कर दिया। तो वहीं से भी जो वर्ड हिंदू है वो वर्ड हिंदू वहाँ पर आपका डेवलप हुआ, ठीक है। उसके बाद ये बात तो हुई भारत की। अब दूसरे देशों में क्या था, दूसरे देशों में अगर हम बात करेंगे तो there is a development of Christianity. तो वेस्ट एशिया में तकरीबन दो हज़ार साल पहले क्रिश्चियनिटी है उसका डेवलप हुआ। जीसस क्राइस्ट जो थे बेथलेहम के अंदर उनका जन्म हुआ, which is a part of the Roman empire, वहाँ पर उनका जन्म हुआ और उनकी फिर कई सारी स्टोरीज चलती हैं। भारत में सबसे पहले जो स्टार्टिंग में जब ये चीज़ें हुई, स्टार्टिंग में जब ये पूरा कल्चर स्टार्ट हुआ, क्रिश्चियनिटी डेवलप हुआ, तो भारत के अंदर सीरिया के आपका जो जो केरला वाला एरिया है वहाँ पर सबसे पहले क्रिश्चियनिटी है वो केरला में डेवलप हुई। और वहाँ पे जो क्रिश्चियंस थे वो सीरिया वाला जो पूरा एरिया था वहाँ से वो लोग आए थे, उनको सीरियन क्रिश्चियंस बोला जाता था, ठीक है। तो ये सीरियन क्रिश्चियंस थे जो उस एरिया में आके उन्होंने धीरे धीरे अपना डेवलपमेंट करना स्टार्ट किया। पहले जो क्रिश्चियन जो जो प्रीचर्स थे वो वेस्ट एशिया के अलग अलग रीजन से भारत और कई सारे अलग अलग एरिया में आए। और इवन जो जीसस क्राइस्ट थे उनके डेथ के हंड्रेड ईयर बाद, सौ साल बाद उन्होंने तकरीबन सौ साल बाद उन्होंने जो क्रिश्चियनिटी का जो प्रचार प्रसार है उस प्रचार प्रसार को आपका शुरू किया, ठीक है। यहाँ पर कुछ डेट्स दी गई हैं, जैसे आपका जो सिल्क रूट है तो तकरीबन सात हज़ार साल पहले जो सिल्क है वो सिल्क बनाना शुरू किया। चोल चेर पांडे हैं आज से तेईस सौ साल पहले डेवलप हुए। उसके बाद सिल्क का जो डिमांड था आपका रोमन अंपायर और उस पूरे एरिया में तो तकरीबन दो हज़ार साल पहले हुआ। उन्नीस सौ साल पहले जो कनिष्क हैं वो कनिष्क का डेवलपमेंट यहाँ पे हुआ। अभी आप यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पर जो ईयर है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं किया गया है कि कनिष्क किस साल में थे। छोटे बच्चों की क्लास है, सिक्स क्लास का एन सी ई आर टी है, तो उनको उन्नीस सौ साल पहले या सोलह सौ साल पहले ऐसी चीज़ें याद हो। फाह्यान है सोलह सौ साल पहले भारत आए। उसके बाद जो ज़ुआंगज़ेंग है तो ये इंडिया के अंदर तकरीबन <clears throat> चौदह सौ साल पहले भारत आए। और उन्होंने स्पेशली जो अप्पार है तो अप्पार का उस समय जो पोयम था या जो शिव की जो स्टडी थी वो भी उस समय यहाँ पे चौदह सौ साल पहले वहाँ पर आपका डेवलप हुआ। तो इसमें स्पेशली आपको ईयर्स के बारे में ज़्यादा फोकस नहीं है, कितने साल पहले हुआ उसके बारे में यहाँ पर आपकी बात की गई। तो इस लेक्चर में इतना ही friends, I hope you like the lecture, और पसंद आया है तो प्लीज़ इसको अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए और इसको अपने लिंक जो है अपने व्हाट्सएप के स्टेटस या आपके टेलीग्राम चैनल्स में लगाएं, ताकि हमको इस प्रकार के और लेक्चर बनाने का जो मोटिवेशन है वो मोटिवेशन मिल सके। Thank you.